Navratri आने वाली है और आप और मैं मिलकर एक ही चीज़ सोच रहे हैं कि इस बार mata ki chowki को कैसे सजाया जाए, क्या कुछ नया किया जाए जिससे कि हम इस बार की चौकी पिछली बार से एकदम अलग उसको सजा सकें। तो बहुत सारी यूनिक आइडियाज़ इस बार मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। और अभी रात का बज रहा है डेढ़ और मेरे चेहरे पे बज चुके हैं बारह, फिर भी मैं वीडियो बनाने बैठी हुई हूँ क्योंकि आपको डेली एक वीडियो मुझे डिलीवर करनी है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं कि इसको कैसे बनाना है। और आपको सिर्फ चाहिए होगा कार्डबोर्ड। कार्डबोर्ड आपको अरेंज करना होगा और कुछ पेपर्स जो हैं अरेंज करने होंगे कलरफुल, और आपकी चौकी यूं तैयार हो जाएगी बनके। सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी जल्दी सब्सक्राइब कर लो, फ्री ऑफ कॉस्ट है, एक भी पैसा आपका नहीं लगने वाला है। और बहुत ही अच्छे आइडियाज़ मैं कोशिश करूँगी आपके साथ शेयर कर सकूँ। वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक करना मत भूलिएगा, साथ में कमेंट कीजिएगा कि आपको कैसा लगा है। चलिए स्टार्ट करते हैं कि चौकी कैसे बनानी है। Let's get started.
सबसे पहले आपको एक बड़ा सा कार्डबोर्ड का टुकड़ा लेना होगा इस तरह से, जो कि लंबाई में होगा, और उसके बाद आपको इसको कट करना है फ़ोटो की फ्रेम में, जिसमें आपको ये साइड से रखना है और बीच वाला जो पोर्शन है उसको कट कर देना है। फिर हमें एक और कार्डबोर्ड का टुकड़ा चाहिए होगा जो कि आपका स्क्वायर चौकोर आकार में होगा, उसको आपको बीच से कट करना है। इस तरह से आपको कट करना है, जो कि दोनों साइड जो है इसके तिकोना आकार निकल आएंगे, ट्रायंगल का शेप मिल जाएगा। तो आपको पहले इसको सारी चीज़ों को कटिंग करके अरेंज करके रखना होगा। तो बहुत ही आसानी से और बहुत ही जल्दी से आपकी ये जो mata ki chowki है ये बनके तैयार हो जाएगी। तो इस तरह से पहले आपको ये जो है दोनों को अलग करके कट कर देना है। उसके बाद मैंने लिया है एक जो है कार्डबोर्ड का ही डिब्बा है इस तरह का, जो कि चौकोर आकार में है। उसके ऊपर मैंने लगाया हुआ है पेपर, ग्रीन कलर का जो है एक शीट है जिसका मैंने बेस दिया हुआ है। इसको मैंने अच्छे से दोनों साइड से चिपका दिया है कुछ इस तरह से, जिससे कि ये मूवमेंट बार-बार नहीं करेगा। अब इस शीट के ऊपर ही हम ये ट्रायंगल का जो शेप है इसको यहाँ पे चिपकाएंगे। एक इस साइड चिपकाएंगे और दूसरा जो है दूसरी साइड इसको जो है अच्छे से ग्लू से या फेविकॉल से या फेविक्विक से जो भी आपके पास अवेलेबल होता है उसको उससे चिपकाएंगे। उसके बाद जो हमने एक सबसे पहले ही एक फ़ोटो फ्रेम कट किया हुआ था, इसको हम इस बॉक्स के पीछे चिपकाएंगे, जो हमारा इस चौकी का पीछे का जो है डेकोरेशन होगा।
तो इन तीनों पार्ट को सबसे पहले आपको चिपका के रखना है। अब मैंने ली हुई है ग्रीन कलर की ग्लिटर की शीट, जिसमें आप इस तरह का जो शेप दिख रहे हैं इसको मैंने पहले पेंसिल से बना लिया था, जिससे कि आसानी हो जाएगी जल्दी से करने में। अब इसको मैं कट कर रही हूँ। तो इस तरह से आपको भी ग्रीन कलर की अगर ग्लिटर की शीट नहीं होती है तो आप नॉर्मल जो पेपर की शीट होती है उससे भी इसको कट कर सकते हैं। तो आपको इस तरह से पहले कटिंग करके रखनी है। और इसी तरह की मैंने गोल्डन कलर की भी ग्लिटर की शीट का सेम शेप इस तरह से कट किया हुआ है, बट उसका जो आकार है ग्रीन कलर से थोड़ा सा छोटा है। तो इस तरह से अब मैंने इसको कट कर लिया है। अब इन दोनों को एक साथ चिपका देना है। तो दोनों जो एक साइज़ के होंगे उसी के अकॉर्डिंग ही आपको चिपकाना होगा। जिस तरह से आप देख रहे हैं कि मैंने इस दोनों को एक सा कट करके चिपकाया हुआ है और बहुत ही सुंदर और बहुत ही प्यारी mata ki Chowki बनके आपकी तैयार हो जाएगी। अब ये आप जो देख रहे हैं मोर बने हुए, जो कि पेपर से बनाए हुए हैं, और इसमें मैंने यूज़ किया है सिल्वर कलर का जो हमारा पेन आता है उसका यूज़ किया हुआ है, और ब्लू कलर और रेड कलर की पेपर शीट से ही इस मोर को तैयार किया हुआ है। इसका जो लिंक है मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको वहाँ पे अवेलेबल हो जाएगा, आप वहाँ से उसको क्लिक करके देख सकते हैं कि किस तरह से मैंने इस मोर को बनाया हुआ था। अब ये जो हमने टुकड़े चिपकाए हुए थे कार्डबोर्ड के, उसके ऊपर मुझे जो है सबसे पहले मैंने ग्लू लगाया हुआ है और ये जो मोर है उसको इस साइड लगाएंगे। दोनों का जो मैंने मोर का जो फेस है अपोजिट डायरेक्शन में लगाया हुआ है। आप उसको अपने अकॉर्डिंग भी लगा सकते हैं जैसा आपको लगता है। तो इन दोनों को मैंने पहले चिपकाया है। अब ये पेपर फ्लावर है, इसको कैसे बनाना है ये भी मैंने अपने चैनल में आपको बताया हुआ है। बहुत ही आसानी से आप इसको भी बना पाते हैं। सर्कल की शेप में आपको पहले कट कर लेना है और उसको फोल्ड करके जिस शेप में भी आप फ्लावर बनाना चाहते हैं उसको पेंसिल से बना के और फिर आप उसको कैंची से कट कर लीजिए। तो इस तरह के अलग-अलग जो है कलर से अलग-अलग डिज़ाइन की मैंने ये कुछ फूल पहले से तैयार कर रखे थे, इनको यहाँ पे मैंने अच्छे से चिपका दिया है। तो ये हमारा जो साइड का पोर्शन है चौकी का वो बनके तैयार हो गया है, जो देखने में बहुत ही सुंदर लग रहा है। अब जो पीछे वाला हमने बनाया हुआ है वहाँ भी इसी तरह से ही आपको फूल चिपकाने हैं। फूलों का जो भी कलर कॉम्बिनेशन होता है वो आप अपने हिसाब से भी चूज़ कर सकते हैं, लेकिन मैंने जो लिया हुआ है वो मोस्टली येलो कलर का है, रेड कलर का है और कुछ पर्पल कलर के भी हैं। तो मैंने ये जो आसन तैयार किया है ये मल्टी कलर का हो गया है, क्योंकि हमने जो आगे लगाए हुए हैं वो साइड में दो मोर रखे हुए हैं और इसलिए इसमें मल्टी कलर का यूज़ किया है, जिससे कि ये इसकी खूबसूरती और भी अच्छी लगेगी।
तो इस तरह से हमने ये पूरी चौकी को तैयार किया है। अब मैंने एक छोटा सा स्टडी टेबल लिया है, जिसको मैंने अपनी रेड कलर की चुनरी से पहले कवर किया है। अब जो हमने आसन बनाया हुआ है इसको रखेंगे और सबसे अच्छी बात ये होगी कि इसमें आपको ना कोई दीवार में कील लगानी पड़ेगी, ना ही कुछ चिपकाना पड़ेगा। ये पूरी चौकी आपकी एक जो है कार्डबोर्ड से ही बनके और पेपर से बनके तैयार हो गई है, जो कि अब ये कंप्लीट हो गई है। मैंने आपको माता रानी को भी विराजमान करके दिखाया हुआ है। तो इस तरह से ही आप भी इस Navratri अपनी जो है माता का दरबार सजा सकते हैं, जिसमें आपका मात्र 20 से 25 रुपए का खर्चा आएगा और ये इतनी सुंदर mata ki Chowki आपकी घर बैठे बनके तैयार हो जाएगी। अगर वीडियो आपको अच्छी लगती है तो लाइक करना मत भूलिएगा, साथ में चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और आपको जो बेल आइकन दिख रहा है उसको प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे कि आगे जो भी और भी नई वीडियोस आएंगी उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। तो ये हमारी जो है एक बहुत ही खूबसूरत सी दिखने वाली mata ki Chowki तैयार हुई है, जो कि बहुत ही आसान तरीके से आप इसको बना सकते हैं। तो आपका जो भी फीडबैक होता है कमेंट बॉक्स में लिखना मत भूलिएगा। जय माता की।